देखिए आज आपने जो स्टॉक मार्केट में आज हुआ जो कल हुआ जो लाखों लोगों का नुकसान हुआ है और जो एकॉनोमी की हालत है वो आप सबको क्लियरली दिख रही है कुछ दिनों से मैं कह रहा था कि ये जो कोरोना वाइरस का प्रॉबलम है बड़ा सीरियस प्रॉबलम है और उस पे भी सरकार ने जिस प्रकार से अक्शन लेना था नहीं लिया मेरा ये सवाल है कि जो हिंदुस्तान की स्ट्रेंथ थी जो हमारी एकॉनोमी है जो हमारी शक्ती है उसको नरेंदर मोदी जी ने और उनकी आइडियोलोजी ने उनकी पॉलिसीज ने नश्ट कर दिया है खतम कर दिया है और आज नरेंदर मोदी जी इसके बारे में कुछ नहीं बोल पा रहे हैं उनके मूँ से एकॉनोमी के बारे में एक शब नहीं निकल रहा है निर्मारा सीतरमन जी को तो मतलब मैं समझ सकता हूँ क्योंकि उनको कोई जाधा अंडरस्टेंडिंग नहीं है तो वो बोल भी नहीं पाएंगी बट प्रधान मंत्री को देश को बताना चाहिए कि वो अर्ध विवस्ता के बारे में क्या कर रहे हैं और यह जो हालत बनी है यह क्यों बनी है क्या किस कारण बनी है यह मेरा में मेसिज था रूपए की कीमत सर्व डॉलर के मुगावने पच्छतर रूपए के आसपास चली गए और तेल का दाम उस अपेक्षा कम नहीं हो रहा है देखेंगे देखेंगे यूपी ए ने मनमोहन सिंग जी ने इस देश की एकॉनोमी को गस साल चलाया था हम एकॉनोमी को चलाना जानते हैं हम एकॉनोमी को समझते हैं हिंदुस्तान की एकॉनोमी को नरेंदर मोदी जी ने और उनकी पॉलिसी ने नश्ट कर दिया है खतम कर दिया है और जो लोग इसको देख रहे हैं आप ये मत समझेए कि बात यहां रुकेगी, ये अभी शुरुआत है, जो काम नरेंदर मोधी ने नोट बंदी से शुरू किया था, गलत GST लागू करके किया था, उसका नतीजा आज आ रहा है और ये शुरुआत है, ये जैसे सुनामी आती है, ये जैसे सुनामी आती है, पहले पानी निकलता है, फिर बाद में पानी आता है, ये पानी निकल रहा है, इसके बाद पानी जबर्दस तरीके से अंदर आएगा, और लाकों करोडों लोगों को इस देश में नुकसान होगा, और खास तोर से जो युवाई इस बात को द संद्राबीस अरब पती हैं इस देश में उनका नुकसान नहीं होने वाला है आपको मैं सुन ली मैंने बात सुन ली मैं कॉंग्रेस प्रेजिडंट नहीं हूँ मैं कॉंग्रेस प्रेजिडंट नहीं हूँ मैं राजय सभा की डिसिजन नहीं ले रहा हूं मैं हिंदुस्तान के युवाओं को जो एकॉनमी है उसके बारे में बताना चाह रहा हूँ तेम के लोग के अंदेखी हो गया आप अगे लेकर आएगे लेकर आएगे अगें अगे भी में आइखी के अपाटी फोड़कर आई जो अप्राटी है लोग सम्झे जाते के लोग से लोग सिर्थन नहीं वेडिन नहीं हूँ यख़ site . to raise such nonsensical questions because the real issue here is what is going to happen to crores and crores of people who are going to be decimated. No, no. Look, look. Let me tell you something. There is no preparation of coronavirus. I have said it again and again in my tweets. There is no preparation. The Indian government is asleep. They do not realize that coronavirus is spreading in this country. And it is going to have devastating consequences. Our prime minister is sleeping at the wheel. He does not understand these things. Unfortunately, I am telling you, the prime minister of India is clueless about the economy, about how these things work. And we are heading on the highway for an accident. As a nation. We are heading for an accident as a nation. Okay. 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 How do you respond to the fact that government says that India is not an isolated case? The world has been affected by a slowdown. And if you just look at it today, every stock market is that. Listen, in 2008, right, there was a shockwave similar to this. The Indian economy was protected from that shockwave by our policies. Everybody then was saying, Europe has been decimated, the United States has been decimated. But our policies have protected India. What protected India at that point? Let me tell you. The informal economy of India protected India at that point. The money that people had kept in their houses protected India at that point. You have taken that buffer, you have taken that shock absorber out. Now you are going to face the full shock that you didn't face in 2008. But then you are legitimizing black money. No, I am not legitimizing black money. I am saying that there were legitimate savings of poor people in their houses, in their villages, which you took away from them. Right? Now you are busy spending your money trying to save Axis Bank. You are taking money of legitimate people from the State Bank of India and you are giving it to save this bank. Right? So the whole idea is you are trying to protect your 15, 20 stakeholders and you have run roughshod over the economy. And I am a member of the opposition. I am seeing a tragedy unfolding. What do you think the Prime Minister should do? Well, first of all, Prime Minister should explain. You see, Prime Minister should explain to this country what his strategy out of this mess is. One second. One second. My bowl round. Prime Minister should explain to this country what he thinks the strategy out of this mess is. Right? There are ways out of this mess. Because we are not hearing any of them. I tweeted three or four times over the last month that Corona virus is a very serious problem in India. Right? Before I tweeted it, there was nothing going on. After I tweeted it, the Prime Minister made one or two sort of comments about it. But Corona virus is not just a virus that is infecting people. Corona virus is a very, very serious problem for our economy. Right? It is a direct attack on the economy. So we have to start taking emergency measures now. Frankly, it's too late if you ask me. It's already too late. But we need to start now taking action to protect the damage that is going to happen. That is why, that is why.